पोर्ट डिवीजन से पकड़े गए Instragram जालसाजों के गिरोह को जेल हिरासत। पुलिस को असल मुजरिम साहिल की तलाश। क्रिप्टो करेंसी में रुपए लगाकर चंद दिनों में रुपए दुगना करने का लालच देकर ठगी करने वाले गिरोह के मेंबर शेख रियाजुद्दीन उर्फ तबरेज़, अदनान हुसैन और मोहम्मद फैज़ान खान को राजा बगान थाना की पुलिस ने अलीपुर कोर्ट में पेश कर उन्हें पुलिस रिमांड में दोबारा लेने की अपील की। मजिस्ट्रेट ने पुलिस की इस अपील को नामंजूर करते हुए उन्हें जेल हिरासत में भेज दिया। पुलिस के मुताबिक उनसे मजीद पूछताछ के जरिए उनके गिरोह के असल मुजरिम साहिल तक पहुंचने के लिए उन्हें मजीद पुलिस रिमांड पर लेने की अपील की गई थी, लेकिन दफाई वकील ने उन्हें ज़मानत देने की पुरजोर अपील की। मुलजमीन के वकीलों की दलीलें सुनने के बाद मजिस्ट्रेट ने मामले की सुनवाई को रिजर्व में रख दिया। देर शाम मजिस्ट्रेट ने अपने फैसले में मुलजमीन को जेल हिरासत में रखने का हुक्म सुनाया। दूसरी जानिब मुलजमीन से पूछताछ में ये बात सामने आई है कि इस जालसाजों के गिरोह का असल सरगना गार्डन रिच का रहने वाला साहिल नाम का लड़का है, लेकिन वो पुलिस की गिरफ्त से अब तक बाहर है। पोर्ट डिवीज़न के साइबर सेल इस मामले की संजीदगी से तफ्तीश कर रही है ताकि असल मुजरिम तक पहुंच सके। वाज़ेह हो कि पोर्ट डिवीज़न के राजा बगान थाना में शहबाज अख्तर ने शिकायत दर्ज कराई थी कि सोशल मीडिया अकाउंट Instragram में उसकी दोस्ती सानिया चौहान से हुई थी। उसने खुद को क्रिप्टो करेंसी एक्सपर्ट बताया था। इसने बताया था कि क्रिप्टो करेंसी में रुपए लगाने पर एक हफ्ते में ही रुपए दो गुना कर देता है। शहबाज इसकी बातों में भरोसा करके तीस हज़ार रुपये ट्रांसफ़र कर दिया था, लेकिन ना उसे दो गुना रुपए मिले और ना असल रकम वापस मिली। शहबाज ने राजा बगान थाना में शिकायत दर्ज कराई, जिसके बाद पोर्ट डिवीज़न के साइबर सेल ने तफ्तीश शुरू की और इस रैकेट को बेनकाब करते हुए इकबालपुर के अदनान तबरेज़ को गिरफ्तार किया। फिर उनकी मदद से महेश तल्ला से फैज़ान को धर दबोचा। आपको बता दें कि इस वक्त क्रिप्टो करेंसी के नाम पर महानगर कोलकाता में कई ठगी के वारदात हो चुके हैं, लेकिन ये पहला मौका है जब पुलिस ने किसी एक गिरोह का भांडा फोड़ किया है जो Instragram पर लोगों को ठगने का काम किया करता था। पुलिस को शक है कि इस गिरोह ने और भी लोगों को अपना शिकार बनाया है और शायद यही वजह है कि पुलिस इन्हें अपनी Custody में लेकर इस मामले की तह तक जाना चाहती है। ब्यूरो रिपोर्ट, हालात बंगाल, न्यूज़ टैग इंडिया। आपको बता दें कि इस वक्त क्रिप्टो करेंसी के नाम पर महानगर Kolkata में कई ठगी के वारदात हो चुके हैं, लेकिन ये पहला मौका है जब पुलिस ने किसी एक गिरोह का भांडा फोड़ किया है जो Instragram पर लोगों को ठगने का काम किया करता था। पुलिस को शक है कि इस गिरोह ने और भी लोगों को अपना शिकार बनाया है और शायद यही वजह है कि पुलिस इन्हें अपनी Custody में लेकर इस मामले की तह तक जाना चाहती है। ब्यूरो रिपोर्ट, हालात बंगाल, न्यूज़ टैग इंडिया।